हेलो ऑल आज का स्पेलिंग हैक वैसे स्टूडेंट्स के लिए हैं जिन्हें कंफ्यूजन होती है कि शब्दों में ई आई और आई ई का प्रयोग कहाँ होता है। तो इसके लिए आप उन्हें इस राइम की सहायता से बता सकते हैं कि यदि सुनाई दे ई आफ्टर या बिफोर सी तो आई लगाओ आफ्टर ई और यदि सुनाई दे ए जैसे way spell the word same way यानी यदि आपको किसी शब्द में ई और सी दोनों सुनाई देते हैं साथ ही साथ तो वहाँ पे आई लगेगा ई के बाद आफ्टर ई और ठीक उसी प्रकार से यदि ई के जगह साउंड सुनाई दे ए तो उस शब्द में भी आपका लगेगा आई आफ्टर ई देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल्स ये ऐसे शब्द है जहाँ आई और ई का प्रयोग हो रहा है क्योंकि यहाँ पे सी की मौजूदगी नहीं है, जैसे friend achieve belief thief diesel mischief brief and many more और ये कुछ ऐसे शब्द है जहाँ ई आई का प्रयोग हो रहा है और ई आई की ध्वनि है ई जैसे ceiling receipt receive deceive conceit protein caffeine perceive और ये लिस्ट है ई आई की, जहाँ ई आई की ध्वनि है ए way eight sleigh neigh whale there rain यह रूल कुछ अपवादों को छोड़कर अधिकतर शब्दों पर लागू होता है।